कि नमस्कार असी मारिया वर्त में आपका स्वागत है मेरा नाम है गौरफ और तुर्की के जो हालात है वह अभी वह जटकों से निकले नहीं है और वहां पे बहुत ज्यादा दावाई देखने को मिली है मृतिकों की संख्या अब तीस हजार के उपर बताई जा रही है तुर् वहां पे भी हजारों लोगों की जाने जा चुकी है और तुर्की में कहा जारा है कि 10 सहर है उनमें तवाही देखने को मिली है तो अभी भी रात बचाओ कार यह जारी है और भारत के तरफ से जो रिस्पॉंस मिला है वह बहुत ज्यादा बहुत प्रैग्माटिक था बहुत प्रोएक्टिव था जैसा ही भुकम की सुचना मिली प्रधान मंतरी ने तुरंद विदेश मंतरी से संपर किया और सब कुछ प्रिपेर करने के लिए बताया सब कुछ प्रबंध करने के लिए जिसमें यह बात कही गई कि भारत सेना के तरफ से बहुत सारे मेडिकल स्टाफ फोर्स कहा जाता है जो कि इसी तरह के प्रकृतिक आपदा में वो मदद और बचाव करते हैं उनको भी भेजा गया है तो भारत के तरफ से C-17 एक हमारा मालवाग विमान है वो वहाँ छे बार वहाँ पे ट्रिप लगा चुका है और मतलब हमारे सैनेबलों के साथ बहुत सा में हॉस्पिटल बनाए गए हैं क्योंकि वहाँ तो बहुत जादा डिस्ट्रक्शन है बिल्डिंग्स सेक्योर नहीं है कुछ भी हो सकता है तो इसलिए सारे लोग बेघर भी हैं बहुत सारे और वहाँ पे बिजली पानी का भी विवस्था नहीं है तो इस वज़े से यह ट आपके सामने कुछ बाते रखोंगा जैसे यह ट्विटर पर मैंने इंडिया तर्की अगर सर्च किया तो यह कुछ आपके सामने पिक्चर्स हैं कुछ तस्वीरें जिसमें एक यह फोटो जो है वह बहुत वाइरल हुई है इसमें एक हमारे सेना की शायद मेडिकल यह मेंब के कहें तो वो फिलिंग यहां पे देखने को मिल रही है साथ में यह भारत से राहत सामगडी पहुचाई जा रही है भारत का जंडा भी आप देख सकते हैं उसके अलावा भी यहां तुर्की के राजदूत जो है भारत में उनके तरफ से कुछ संदेश दिया गया है कि ऑप प्रेशन दोस्त का नाम दिया गया है दोस्त तुर्की में भी फ्रेंड को कहा जाता है और भारत में भी फ्रेंड को कहा जाता है यहीं सेवेंटीन प्लेन है जो विमान है इनके अंदर यहीं लोगों को भेजा जा रहा है हमारे सैनेबलों को और साथ में रात सामगडी यहा यह temporary hospital लग रहा है या फिर कोई शायद पर्मानेंटी कोई जगह हो तो वहाँ पे यह इलाज करवा रही है यह बच्ची इलाज करवा रही है और यह और भी लोगों को इसी तरह देख रही है उसके अलावा भी यहाँ पे NDRF के जवान है वो यहाँ पे मदद करते हुए दिख यहाँ यह NDRF का तो यही एक इंट्रेस्टिंग बात यह है कि यह नौ तारीक यानि नाइन्थ का एक लिस्ट निकाली गई है जिसमें यह देखा जा सकता है कि भारत जो है वो तीसरा सबसे ज़्यादा लोगों को भेजने वाला देश है सबसे पहले जो है वो है जो कि 775 है दूसरा इज्राइल है जो कि तुर्की के नजदी की है वहाँ 450 लोगों को भेजा गया है और भारत के तिरफ से 201 लोगों को भेजा गया है तो यह नौ तारीक की अभी तो और ज्यादा लोग जूर चुके होंगे तो यह भी देखा जा रहा है कि कैसे जो है वहाँ पर कहा जाता है कि यह डिक्टेटर हैं तुर्की के राष्टपती पस टाइटिल में है इन्होंने कॉंस्टिचूशन को भी बहुत ज्यादा चेंज कर दिया है स्वाविदान और 2016 में एक कूप होने वाली थी मतलब तक्ता पलट का कोई अंदेशा था जिसको अर्द से लगा दी गई है ऑफिसेज बंद कर दिये गए हैं बहुत सारे मीडिया हाउसेज के और फिर सामीधान को इस तरह बदल दिया गया है कि जो पहले आर्मी थी वह राष्टपती की नहीं वह सामीधान को का पालन करती थी लेकिन अब आर्मी को भी अपने अंदर ही कर दिया गया है तो आर्मी के साथ एक और बात ये भी थी कि आर्मी का पहले रिस्पॉंस था जब भी कोई इस तरह की प्राक्रितिक आपदा आती थी तो आर्मी अपने आप विदाउट दा ओडर ऑफ दो प्रेसिडेंट वो खुद ही इसमें इन्वाल्व हो जाती थी लेकिन अब अर्दोगान के आदेश के बाद ही वो आगे बर सकते हैं तो ये सब काम किया गया अब भारत के संदर में क्या है तो अर्दोगान जो है वो कॉंट्रिवर्शल तो वैसे भी है लेकिन भारत के संदर में इनका जो भारत के प्रती एक तरह से कहा जाए तो नफरती देखने को मिलती है ये पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और उसका मुख्य कारण ये है कि ये मुसलिम जो उम्मा है उसमें बहुत जादा बिलीव रखते हैं और मुसलिमों के ये हितैसी बन रहे है और खुद को खलीफा भी समझते हैं क्योंकि इनके अंदर एक वो इगो भी है और साथ मे एक ambition भी है जो पुराना उस्मानिया सल्तनत थी यानि ओटमाइन एंपायर है उसको करना चाहते हैं क्योंकि यह समझते हैं कि तरकी का जो मुख्य उदेश है वह आपने पुरे पुराना इतियास को फिर चे जागरुक करना है यहां पर एक इंट्रेस्टिंग हेडलाइन है जिसको मैंने पढ़ा तो मुझे हासी भी आई थी कि किस तरह से यह और दुरान में उस तरह का इगो है पाकिस्तान स्पेशल फ्रेंड टर्गी टेक्स ओफेंस एड़ स्पेशल ट्रीटमेंट फॉर इंडिया एड कोप 26 हैर्स व पर जो बात हुई थी कि बहुत लोगों को बहुत देशों को समलित होने के लिए निमंतरन भी ला था जिसमें भारत भी था और तुर्की भी था लेकिन यह अर्दुगान जो है यह भारत को एक स्पेशल ट्रीटमेंट मिला उससे यह चिर गया अब स्पेशल ट्रीटमेंट यह था कि भारत के साथ यूएस और यूके इन तीनों देशों को अलग से अपना-पना होटेल दिया गया था और अलग से अपना-पना उनका कारवा दिया गया था जो मोटर केट कहा जाता जिसको वो अलग से दिया गया था तो यह बस तीन देशों को ही दिया गया था अर् और यह जाने वाले भी थे अर्दगान लेकिन यह भी नहीं गये अब इनका कारण यह था कि इन्होंने कुछ दिमांड रखी थी ग्लास्गो में अपने कहा जाता है सेक्यूरिटी को लेके जो कि ग्लास्गो ने नहीं माना तो इस वज़े से यह वहां यह गए भी नहीं तो य इनका नजड़िया जो है वो इस तरह से इंडिया पाकिस्तान हावन इस्टैबलेश्ट पीस तर्की प्रेज और्दगान रिजेज कस्मीड इसू डियूरिंग यूएंजीएं तो यूएंजीएं के तरफ से जब वहां पे यह जनरल एसेंबली होते ही है तो सारे देश जो म पाकिस्तान और तुर्की के बीच में एक बहुत ही साजा दोस्ती भी देखने को मिली है वो एक आपको यहां पे एक वीडियो है जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा था तभी मैंने इसको नहीं दिखाय था लेकिन यह एक इंपॉर्टेंट वीडियो ही है वाइल इंडिय तुर्की के साथ वहां पे एक्सरसाइज कर रहा है तो यह दोस्ती की बात जो है वो यहां पे देखने को मिलती है अब उसके जब यह और्दगान ने यू एंजियो में कश्मीर को कश्मीर का राग अलापा तो भारत के तरफ से तुरंत ही डिस्पॉंस आया और रिस्पॉंस यह था कि केस चल रहा है तो उसको कभी अर्दगान ने नहीं उठाया और इसको जैसे यू एंजियो में कश्मीर का राग अलापा तो भारत के तरफ से यह रिस्पॉंस मिला उसके अलावा भी तुर्की ने भारत के खिलाफ बहुत सारे काम किये जिसमें टर्की में इमर्जिंग एज एंटी इंडिया ओपरेशन तो एक समय होता था कि यू एई जो है वो पाकिस्तान का मतलब अच्छा दोस्त हुआ करता था तो दावद इब्राहीम यह सब यू एई में ही पाए जाते थे वहां पे हवाला मनी मनी लॉन्रेंग स्मगलिंग यह साब का कारोबार जो भारत में वो करते थे लेकिन ओपरेशन वहां से ही उसको कंट्रोल किया जाता था तो उस समय की बात है अब यू एई में बहुत ज्यादा सुधार आया और भारत और यू एई की रिस्ते बहुत ही सुधार उसमें देखने को मिला है बहुत ही गाढ़ा भी हो रही है यह जो रिलेशन करते हैं तुर्की ने उनको वहां पर एक सुरक्षा क्रदान किया या फिर वहां पर एक देने की बात की है having इसके बहुत ने क्या क्या स्टिया है तो भारत में फिर साइपर्स के साथ डिफेंस कौॉर्परीशन कोउ-प्रेशन एग्रेमेंट वहां पर साइन कर दिया तो य अनीता दिमित्रियो स्पीकर आफ दे हाउस आफ रिफ्रेजेंटिव टीव और साइप्रस तो हम देख सकते हैं कि भारत के जो विदेश मंत्री है डॉक्टर जैसंकर यह वहाँ पे चले गए वहाँ विजिट उन्होंने किया और वहाँ पे उन्होंने फिर डिफेंस को आपरे अजरबाइजान क्राइज फोल ओवर इंडियन आंप सप्लाइट तू अर्मेनिया अनफ्रेंडली मूव तो बात ऐसी है कि तुर्की ही नहीं तुर्की के अलावा अजरबाइजान है यह भी तुर्की जो अर्दुगान है इनका जो मैंने बता है कि इतका एक एमिशन है उसके श canyon में ये आ गए थे जबकि अरब में और भी जो देश है वो मुस्लिम ब्रदर्चूर्ध के समर्तन में नहीं थे उसके अरुचिशान के खिलाफ हमास जो है उसके समरतन में भी अर्दुगान है उसके अलावा फिर जज़ है आजरबाइजान अर्मेनिया के बीच मै युद्ध हो रहा तो अजरबायजान को बहुत सारे वैपन्स जो हैं वह तुरकी के तरफ से मिले हैं और पकिस्तान के तरफ से कुछ लडा के मिले हैं तो इसलिए इन तिनों की दोस्ती भी बहुत जादा गहरी है अब इसलिए यहाँ पर ओक्साने के लिए या अज़रुबयजान भी भारत को उक्साने के लिए कस्मीर का राग अलापता और पाकिस्तान की समरतन में बाते कहता है तो इस वज़े से अर्मीनिया को भी भारत ने कुछ जो वेपन्स है वो सप्लाई सुरू कर दिया है तो उसमें एक पिनाका रॉकेट के बारे में बात चल रही है स्वाती रडार पहले ही वहां पे सप्लाई कर दिया गया है उसके अलावा भी और भी चीजें बाते उस पे चल रही है तो इसलिए भारत के तरफ से हर तरफ से एक मल्टि डैरेक्शनल रिस्पॉंस देखने को मिल रहा है तो क्रिटीग जो हैं वो सही है कि अर्दुगान को क्यों हम HELP कर रहे है तुरकी को क्यों हेलप कर रहे है जोकि तुरकी हमारे बारे में इस तरह की सोचि र बहुत ज्यादा डाइनेमिक है और भारत के जो इंट्रेस्ट है उनको आगे रखके ही इन सब चीजों को फॉलो किया जा रहा है तो अभी आप देख सकते हैं कि किस तरह से भारत के प्रधानमंत्री आरब देशों में उनका आना जाना रहा है और इस वज़े से इतनी अच्छ वहां पे दोस्ती हो चुकी है अरब में खासकर सौधी एरेविया यूए के साथ की 370 जब भारत हटाया था तो अरब के तरफ से बहुत ही कोई रिस्पांस नहीं मिलाता हो सकता है कतर ने कुछ कहा हो लेकिन कतर के अलावा कोई और देश ने कोई खास रिस्पांस नहीं दि था ओईसी जो है जो कहा जाता है कि मुस्लिमों के लिए के सबसे मुस्लिम देशों के लिए बहुत बड़ा और इसिष्ट कॉरपरेशन या कुछ इस तरह है उसके तरह से भी एक फॉर्मिलिटी के नाम पर कस्मिर के रागलाब दिया जब लेकिन पाकिस्तान को उन्होंने क कुछ तरह से भी फेवर नहीं किया है उसके अलावा भी यूएई के साथ भारत जो है हमारा जो ट्रेड है वो मतलब अफटर अमेरिका चैना यह तीसरा सबसे बड़ा जो ट्रेडिंग पार्टनर है वो यूएई है तो यूएई में भारत के तरह से बहुत जादा एक्सपोर् मिलती है तो वह भी एक है पहले वहां पे पाकिस्तान के फूड सप्लाई जाते थे एग्रो प्रोड़क्स जाते थे लेकिन अब भारत ने पाकिस्तान को डिप्लेस कर दिया ऐसा ही वह साथ साथी अरेबिया में भी देखने को मिल रहा है तो यह पॉस्टिव न्यूज है इ उसमें मदद के लिए सामने आया है जैसे कोवीड के समय में भी बहुत सारे देशों के भारत ने वैक्शिन सप्लाई की थी यह में में जब यू धूँद हुआ था तो बहुत सारे देशों को के नागरीक जो वहां पे फशे हुए थे उनको भारत में निकाला था उसके बा अपना एक प्रजेक्ट करना चाहा है कि अब हम भारत जो है वह लीडर्शिप का रूल निभा सकता है एक अपना स्टैन्ड रख सकता है वह किसी और के को फॉलो नहीं करेगा चाहे वह अमेरिका को चाहे वह चायना को अगर भारत के इंट्रेस्ट में हैं कि रस्या से ओई लेना है तो भारत अमेरिका के खिलाफ जाके रशिया से ऐल लेगा फिर चाहे अमेरिका कितना भी जादा नाराज क्यों ना हो S-400 लेना का था तो भारत ने S-400 लिया इसमें भी अमेरिका की नाराजगी थी लेकिन भारत ने ऐसा किया तो यही देखने वाली बात है जब आप सब चीजों को देखते हो एक साथ है एक होल पिक्चर आपके सामने नजर आती है तो आप समझते हैं कि यह जो जो भी एड है ज आप एक अच्छे बैलेंस्ट नजर आते हैं आपकी पॉर्ण पॉलिसी और आप प्रोजेक्ट होते हैं एक स्ट्रॉंग लीडर के तरह एक स्ट्रॉंग नेशन के तरह तो यही बात यहां पे देखने को मिलती है तो क्रिटीक्स जो है वो अपने नजरिये से सहीं भी हैं ल देखने को मिल रही है हो सकता है कि अब जल्दी सब कुछ समेटा जा सके क्योंकि बहुत लोगों वहां पे मदद को आ चुके हैं वहां पे बचाव कारी बहुत ही तेजी से चल रहा है और एक और बात यहां पे यह है लास्ट में मैं कहना चाहूंगा कि बारत ने यह क्यों किया है तो दोंट कम हीर आस्किंग फॉर वोट तर्की प्रेज और्दुगान फेज़ पीपल्स रयाथ आफ्टर कुएक तो यह वी एक बात है कि जो तुर्की में इलेक्शन आने वाले हैं और हो सकता है कि इलेक्शन में अर्दुगान को इस समय बहुत थी ज्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़े उनी सो निरानवे में तर्की में इसी तरह कि कुछ हालात बने थे वो समय भी भूकम पाया था और वहाँ पे उसमय एक relief fund established की गई थी जिसमें माना जाता है कि तीस अरब बिलियन डॉलर यानि तीस अरब डॉलर तीस अरब यूडो वहाँ पे उसमें थे लेकिन वह गायव हो चुके हैं उनका कुछ पता नहीं है तो वह भी एक मसला बन रहा है election के उसमें तो अगर भारत अपने तरफ से कुछ influence वहाँ पे डाल सके तो वह भी भारत के लिए अच्छा रहेगा ऐ हर जगह होता है हर देश ऐसा करता है यह सिर्फ मानवता की बात नहीं है यह राजनीतिक यह कूटनीती भी हमारे self interest को भी देखना बहुत जरूरी है क्योंकि सर्वो पड़ी अपना देश ही आता है उसके बाद ही कोई और आएगा तो यह कुछ बाते हैं वह मैं आपके सामन करें और जादा जादा लोगों को पहुंचाए सब्सक्राइब करें अभी के लिए इतने अगले बार फिर मिलते तब तक के लिए नमस्ते जाहिंद